हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है नई क्लास में। दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे SSC MTS परीक्षा 2023 के answer key के बारे में, किस डेट को आपकी answer key आने वाली है। ठीक है, आपके एग्जाम जो हैं हो चुके हैं। ठीक है, एग्ज़ाम दो फेसेस में हुआ आपके, पहला फेसेस आपका 2 मई से, फिर दूसरा फेसेस जो आपका 13 जून से हुआ। ठीक है, अब जो आपके एग्ज़ाम 20 जून को कल समाप्त हो चुके हैं। तो अब बात आ जाती है आपकी answer key कब तक जारी हो जाएगी। ठीक है, तो देखिए answer key कब जारी होगी सब कुछ आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा, बिल्कुल लास्ट तक देखते रहिए, सब कुछ आपको बिल्कुल 100% एक्चुअल जानकारी दी जाने की पूरी उम्मीद की है मैंने, पूरी कोशिश मैंने की है कि आपको बिल्कुल करेक्ट जानकारी दी जाए। ठीक है, कब आपकी answer key आएगी, कब आपके ये रिजल्ट आ जाएगा, इसका पूरा सब कुछ आपको यहाँ दिख रहा होगा। सब कुछ मैं आपको बताऊँगा क्या प्रोसेस है इस वीडियो में, क्यों मैंने ये वीडियो अपलोड किया, सब कुछ आपको इस क्लास में नज़र आएगा। तो देखिए कुछ हम थोड़ा पास्ट में चलते हैं, पिछले की रिकॉर्ड्स हैं, पिछले के answer key कब आई हैं, उन पर थोड़ा नज़र डालते हैं, उसके बाद डिस्कस करते हैं। देखिए इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात कर रहे हैं। हमारा नोटिफिकेशन आया जनवरी 2023 में। ठीक है, जनवरी 2023 में आपका नोटिफिकेशन आया और एग्ज़ाम जो आपका मई जून में डेट दी गई, उसी डेट के आधार पर क्या हुआ, एग्ज़ाम हुआ। ठीक है, यानी कि एसएससी जो है बहुत ही तैयारी के साथ साथ बहुत ही खास रणनीति के साथ बिल्कुल टाइम टू टाइम चल रहा है। ठीक है, यानी नोटिफिकेशन जनवरी 2023 में दिया गया, एग्ज़ाम डेट मई जून में हुई, यानी कि आपके एग्ज़ाम भी मई जून में ही समाप्त हो गए। अब बात करते हैं कि पिछले जो पास्ट में थोड़ा चलने की कोशिश करेंगे कि जो पिछले एसएससी के एग्ज़ाम हुए हैं उनके answer key कितने दिनों के अंतराल में आई है, उसके बाद हम अनुमान लगा सकते हैं कि हमारी answer key कब। देखिए एसएससी सीएचएसएल 2021 की टायर फर्स्ट की बात करें तो देखिए एग्ज़ाम डेट जो थी 24/5/2022 से 10/6/2022 तक, यानी कि 24 मई से लेके 10 जून तक एग्ज़ाम चले और कितना 22 जून को answer key आ गई, यानी कितने दिनों के बाद, मात्र 12 दिनों के बाद ही answer key जारी कर दी गई एसएससी सीएचएसएल की। ठीक है, यानी कि जो हमारा एसएससी सीएचएसएल 2021 का एग्ज़ाम हुआ था फ्रेंड्स, वो आपका 24 मई से लेकर के 10 जून तक हुआ और 22 जून को उसकी answer key आ गई। कितने दिन का अंतर रहा, 10 और 12, हमारा बाईस बारह दिन के अंतर में, बारह दिन के अंतराल में ही क्या हुआ, answer key जारी कर दी गई। ठीक है, तो इसी आधार पे आपकी answer key आ जाएगी। उसके बाद मैं और कुछ बताता हूँ आपको। देखिए SSC MTS HAVALDAR tier first की बात करेंगे 2022 की, एग्जाम आपका 5 जुलाई से 26 जुलाई तक हुआ। ठीक है, 5 जुलाई से 26 जुलाई तक आपका एग्जाम हुआ और 2 अगस्त को आपकी answer key जारी कर दी गई। कितने दिनों का समय मिला आपका यहाँ, सौ छब्बीस और पाँच इकतीस, यानी कि करीब 7 दिन के अंदर अंदर आपकी answer key जारी कर दी गई। ठीक है, पिछले साल की बात कर रहे हैं MTS HAVALDAR की। ठीक है, आपका एग्ज़ाम 5 जुलाई से 26 जुलाई तक हुआ और 2 अगस्त को आपकी answer key यहाँ पर ला दी गई। ठीक है, और भी एग्ज़ाम है जैसे एसएससी स्टेनोग्राफर है, सब कुछ बता रहा हूँ आपको।
देखिए एसएससी सीपीओ, ठीक है, सीपीओ का जो एग्जाम डेट आई थी वो तेईस ग्यारह यानी कि तेईस नवंबर से पच्चीस नवंबर तक आपके एग्ज़ाम चले थे, ठीक है। कितने दिनों तक चले थे? तीन शायद दो ही दिन इसके एग्जाम हुए थे सीपीओ के, ठीक है। और आंसर की आपकी बीस दिसंबर को आ गई थी, ठीक है। इसमें थोड़ा लंबा गैप रहा, ठीक है। तो इस बेसिस पे हम आधार बता रहे हैं आपको, क्योंकि इतनी अफवाहों से आप बचिए, अफवाहों से बचिए कि आंसर की आ गई या नहीं आई है। अरे ऐसा भी आंसर की नहीं आएगी, जब भी आंसर की आएगी Perfect Maths4k पर आपको पहले ही इन्फॉर्म कर दिया जाएगा, ठीक है। इस चैनल पर आपको पहले ही इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी कि कब आपकी आंसर की आ रही है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आप इन बातों में आएँ, ऐसा नहीं है। अच्छा, अपनी तैयारी करते रहिए, क्योंकि SSC MTS का दोबारा वैकेंसीज आ गई हैं, उसमें फॉर्म फिल कर लीजिए। ज़्यादा समय वेस्ट मत कीजिए। आ गई आंसर की, यूट्यूब पे इतना फैक चल रहा है आजकल, ये मैं देख रहा हूँ। तो देखिए बेटा, एसएससी सीपीओ का जो एग्जाम था वो तेईस नवंबर से पच्चीस नवंबर तक हुआ और बीस दिसंबर को आपके आंसर की जारी कर दी गई। देखिए head constable in Delhi police 2022 की बात करें, एग्ज़ाम आपका 10 दिसंबर से 20 दिसंबर तक हुआ और बेटा आपका जो आंसर की है वो 2 नवंबर को आ गई, ठीक है। कितने दिनों का समय लगा आपका? 11, यानी कि करीब 12 से 13 दिन में आपकी आंसर की जारी कर दी गई। कुछ एग्जामों में एक दो दिन के अंतर के आधार पर ही जो आंसर की जारी कर दी गई है। और दोस्तों क्लास पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बराबर बेल आइकन दे रखा है उसको प्रेस कर लें, जिससे कि आने वाला नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे, क्योंकि SSC MTS से जितनी भी आपको जानकारी होगी ना इस चैनल पर आपको प्रोवाइड कर दी जाएगी, सबसे पहले और सबसे सटीक जानकारी, ठीक है। अफवाहों से बचिए, ठीक है, अफवाहों पर बिल्कुल ध्यान मत दीजिए। मैं आपको बिल्कुल रियल क्लास कराता हूँ, इसलिए थोड़ा लेट हो जाती है क्लास, लेकिन हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन हो या कोई भी आंसर हो आपको एक्चुअल क्लास दी जाती है, ठीक है। अगर इसके बाद कोई डाउट है किसी चीज़ को लेकर के तो मुझे आप कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। या इस नंबर पर आप परफेक्ट मैथ फोर की टीम का एक पूरा नंबर है, इस पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं, आपको विस्तार पूर्वक मोटिवेशनल किया जाएगा, ठीक है। अगर आपका पढ़ाई में दिल नहीं है, कुछ नहीं है, तो आपको ये सर बहुत ही बारीकी से समझा देंगे, ठीक है। तो आप जुड़ जाइए इनके साथ, सर के साथ। देखिए सीपीओ 2022 की बात करें, एग्जाम आपका 9 नवंबर से 11 नवंबर तक हुआ, आंसर की 16 नवंबर को आ गई, ठीक है। कितना दिन का समय लगा? पाँच दिन के अंतराल पर आंसर की आ गई, ठीक है। ये आप मैं आपको पास्ट इसलिए दिखा रहा हूँ कि आपको विश्वास हो मेरे ऊपर, ठीक है, बिलीव करें आप मेरे ऊपर, क्योंकि अगर मैं आपको डायरेक्टली बता दूंगा तो आपको कह रहे सर आप तो ऐसी हवा में बता रहे हो, तो इसलिए मैं आपको कुछ दिखा रहा हूँ, ठीक है, जिससे कि आपको कुछ आइडिया मिले कि हाँ सर सही कह रहे हो आप, वैकेंसी पिछली जो आंसर की है किस आधार पर आई। देखिए स्टेनोग्राफर 2022 के एग्जाम की बात करें, एग्जाम आपका 17 से 18 नवंबर को हुआ, ठीक है। कितना, दो दिन आपका, एक दिन आपका एग्जाम हुआ, सत्रह अट्ठारह, दो दिन आपका एग्जाम हुआ। आंसर की 24 नवंबर को आ गई, ठीक है। छः दिन के अंतराल पे क्या है आंसर की जारी कर दी गई, क्योंकि 18 को एग्जाम कंप्लीट हुआ प्लस छः यानी कि आपका हो जाता है 24, तो आपके छः दिन के अंतराल पर क्या है यहाँ पर आपकी स्टेनोग्राफर की आंसर की जारी कर दी गई।
एसएससी जीडी की बात कर लें तो एग्ज़ाम आपका 10 जनवरी से लेकर के 14 जनवरी तक चला। आंसर की आपकी 17 फरवरी को आ गई। कितने दिन के बाद आ गई? तीन दिन के बाद आपकी आंसर की जारी कर दी गई। और अब अगर हम SSC MTS की बात करें, ठीक है, SSC MTS की आंसर की बात करें तो आपका एग्ज़ाम जो है 20 जून को समाप्त हुआ है, ठीक है। 20 जून को आपका एग्ज़ाम कंप्लीट हो चुका है और जो आपकी आंसर की आएगी ना वो तेईस से तेईस जून से 25 जून के बीच तक आ जाएगी, ठीक है। 25 जून तक आपकी आंसर की आ ही जाएगी, ठीक है, क्योंकि आप इन आंकड़ों से जान सकते हैं कि आपकी आंसर की कब आ जाएगी। तो आपकी आंसर की 23 जून से 25 जून तक आपकी 100 परसेंट आंसर की जारी कर दी जाएगी। सूत्रों के द्वारा मुझे इन्फॉर्मेशन मिली है, इसलिए मैंने आपकी वीडियो प्रोवाइड करा है, ठीक है। बिल्कुल परेशान मत होइए, डिस्टर्ब मत होइए, आपकी आंसर की 23 जून से 25 जून आपको देखने को मिल जाएगी, ठीक है। क्लास अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बराबर बेल आइकन दे रखा है उसको प्रेस कर लें, जिससे कि नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। तो thank you watch, thank you student.